नवा मलिक के हालात लगातार खराब होते जा रहे हैं मलिक के हालात बिलकुल बिगड रहे हैं कंडिशन ये है कि अब मलिक पर हमले की नई तारीक भी आ गई है जी यहां ABC ने नई तारीक तैग कर दी और इस बार ऐक्शन अटैक डबल होगा क्योंकि नसिर्फ नवा मलिक बलकी मलिक के बेटे पर भी इस बार एक्शन होने जा रहा है हालात यह एं कि मलिक के बेटे के पास सिर्फ चे दिन का वक्त बचा है तो क्या है नया अपडेट क्या होगी अगली तारीक कौन सी है वो तारीक क्यों एक खास तारीक को ही नवाम मलिक और उनके परिवार पर ED का डंडा चल रहा है आपको सब कुछ बताते हैं आप इस वीडियो को शेयर करें और कमेंट करके अपनी राय जरूर दें कि इस बार ED भ यहां से मिलेगी लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं उल्टा हाई कोट ने साब साब कह दिया कि नवाम मलिक के खिलाब केस सही है नवाम मलिक की गिरफतारी सही है और यहां तक की ED के सारे एक्शन सही है जिसके बाद ED जबर्दस जोश में है और तुरंती अगली कारवाई अगल मलिक को गिरफतार किया था और अब 23 मार्च को ही अगले एक्शन की तैयारी है जी हां तो ED ने पहले 23 फरवरी को नवाम मलिक को गिरफतार किया था और अब 23 मार्च को ही अगले एक्शन की भी तैयारी है जी हां 23 मार्च को ही नवाम मलिक के बेटे पर कारवाई हो सकती है फ यानि कि सोमवार को फराज मलिक को तीसरा समन भीजा जाएगा होली के ठीक बाद आने वाला ये सोमवार भारी पढ़ने वाला है नवाम मलिक और उनके परिवार पर 21 मार्च की वो तारीक है जिस दिन फराज को तीसरा समन भीजा जाएगा की तारीक को एडी नवा मलिक के वेटे फराज को गिरफतार कर सकती और नवा मलिक के साथ-साथ फराज पर भी एक्षन होगा रिमांड होगी पुष्टाज होगी और जेल तक हो सकती है अब यहां पर दो कंडिशन है उन्हें भी समझे अगर एकिस मार्च के समन के बाद कर लिए उसरी चौडिशन दो के लिए भी तार ली फराज मलिक पुष्टाज के लिए खुद नहीं आते अचे तो फिर ईडी की तरब से एक्षन होगा और 23 मार्च की वो तारिक इसलिए टाई की गई है 23 मार्च को E.D. एक्षन लेते वे फराज मलिक को गिरफ़तार कर सकती है अब वैसे भी फराज मलिक ने E.D. के पहले समन के बाद वक्त मांगा था और कहा था कि 20 साल से जादा पुराने मामले में कई बात हैं वो भूल चुके हैं इसलिए उन्हें वक्त चाहिए और इसलिए करीब करीब महीने भर का वक्त E.D. के तरब से दिया भी जा चुका है और E.D. महीने भर से इंतजार ही कर रही है लेकिन फराज मलिक पूछताच के लिए पहुँचे नहीं है लगातार समन भेज़े जा रहे हैं लेकिन उनको वो इगनोर कर रहे हैं इसलिए अब तीसरे समन के तयारी है तीसरे समन के बाद वैसे भी जाँच एजनसी के पास ये अधिकार होता है कि वो समन्नित स्रक्ष को गिरफतार कर सकती है और इसलिए अब इस केस में भी ऐसाई को जो हो सकता है अब फराज मलिक के बाद सिर्फ 6 दिन का वक्त बचा और इन 6 दिनों में अगर फराज मलिक खुदी ED के बास पहुंचते हैं तो ठीक है नहीं तो एक्षन होगा बड़ा एक्षन होगा कड़ा एक्षन होगा क्योंकि तारीख ताई हो चुकी है उगलवाना चाहती है या फिर फराज मलिक को फसाने की तैयारी हो रही है फराज मलिक पर घलत एक्षन हो रहा है आपका क्या कहना आप भी कमेंट बॉक्स में अपनी राज जरूर दें वीडियो को शेयर भी करें तो नवाम मलिक को अपनी लीगल टीम पर पूरा पूरा भरोसा था और सिनियर वकील अमित देसाई की लिडरशिप में मलिक की याचका पर जबरदस बहस भी हुई थी कि सरकारी वकील ने क्या दलीलें दी वो नवाम मलिक को बताया ही नहीं गया वो इसलिए तो नवाम मलिक भी सही हालात का अंदाजा लगा नहीं पाए और जूटी उमीदें पाल ली फाइनली 15 मार्च को नवाम मलिक को हाई कोट से जटका लगी गया भॉंबे हाई कोट ने साब शब्दों में कहा कि नवाम मलिक को अंतरिम राहत नहीं दी जा सकती आपकी याची का रिजक की जाती है खारिश की जाती है और अगर आपको राहत चाहिए तो आप वकील के जर बाहत मिली जाएगी अब नवाम मलिक मॉंबई की आर्थर रोड जेल में बंद है तो सुबह सुबह जब फैसला आया तो तब तो उन्हें पता नहीं चला लेकिन जेल मैनवल के मताबिक कहदी को बताना होता है कि कोट में उस पर आज सुनवाई की दौरान क्या हुआ क्या ह और उसी मैनवल के मताबिक शाम च्छे बजे नवाम मलिक को इसकी खबर दी गई जी आर्थरोड जेल सुतरों के मताबिक नवाम मलिक अपनी बेरेक में थे और वहीं पर जेल का मैसेंजर भी पहुँचा और नवाम मलिक को बताया कि बंबे हाई कोट ने आपकी याचिका को खारिज कर दिया है आपको तुरंत रिहा करने और आपके खिलाब दायर केस को खारिज करने से भी कोट ने फिलाल इंकार कर दिया है अब जेल सुतरों के मताबिक ये सुनते ही नवाम मलिक को बहुत बड़ा जटका लगा और जटका भी ऐसा कि नवाम मलिक ने तुरंती सिर जुका लिया, जेल सूत्रों के मुताबिक मलिक ने अपने सीने पर हाथ रख लिया वहीं पर बैट गए, काफी देर तक नवाब मलिक चुप चाप एक टक वहाँ पर बैठे रहे अब जेल सूत्रों के मुताबिक जुका लिया, जेल सूत्रों के मताबिक अन्य दिन नवाब मलिक सामान ने दिखते हैं या कहें कि सामान ने दिखने की कोशिश करते हैं और अपने चेहरे पर शिकन भी नहीं आने देते और जेल के अंदर होते हुए भी परिशान नहीं दिखते परिशान नहीं होते, लेकिन बंबे हाई कोट के फैसले ने उनके चेहरे की रंगत बदल दी जेल सूत्रों के मुताबिक काफे देर तक नवाम मलिक ऐसे ही बैठे रहे उनकी आँखे नम थी चेहरे पर परिशानी साब साब नजर आ रही थी हरांकि उनकी सेल के बाहर मौझूद बंदी रक्षक ने उनसे परिशानी को लेकर पूचा भी जेल सूत्रों के मुताबिक जिस पर नवाम मलिक ने ठीक होने की बात कही लेकिन वो ठीक नहीं थे बंदी रक्षक ने उनसे यहां तक पूचा कि उन्हें किसी चीज की जरूरत है उन्हें को चाहिए लेकिन नवाम मलिक ने मना कर दिया शाम 6 बजे की बाद ही जेल में खाना भी शुरू हो जाता है और बाकी कैदियों ने खाना भी खाया लेकिन जेल सूत्रों के मुताबिक काफी देर तक नवाम मलिक ने खाना भी नहीं खाया बैठे रहे, बेचैन होते रहे, इंतजार करते रहे फ्लें मेडिया रपोर्ट